इंपियर NXG Electric Scooter की टेस्टिंग में देखी जलक, मिलेगी बड़ी डिजिटल डिस्पले। इलेक्ट्रिक दोपहिया वहां निर्माता इंपियर नए NXG Electric Scooter की टेस्टिंग कर रही है, जिसे हाल ही में देखा गया है। ये कमपनी की ओर से Auto Expo 2024 में प्रदर्शित किये गए दो इलेक्रिक स्कूटर कॉनसेट में से एक है। स्कूटर की टेस्ट म्यूल पर कोई स्पष्ट बेजिंग नहीं है, लेकिन इसकी स्टाइल NXG Electric Scooter कॉनसेट से मेल खाती है। इसे एंपियर की लाइनप में नए प्राइमर्स के ऊपर प्रीमियम पेशकश के रूप में रखा जा सकता है। स्कूटर में मिलेगी बड़ी डिजिटल डिस्पले। आगामी एंपियर NXG की तस्वीरों में बॉडी वर्क को प्रीमियम टच देते हुए इसमें फिट बैठने वाले फुट पेग्स और लेड लाइटिंग न जराती है। ये फ्रंट डिस्क ब्रेक वाला पहला एंपियर स्कूटर भी होगा। साथ ही इलेक्ट्रिक स्कूटर बड़े डिजिटल डिस्पले के साथ आएगा, जो लगबग पूरे हैंदल बार एरिया में फैला हुआ है। हाला कि ये देखना बाकी है कि यह LCD या TFT यूनित में से कौन सी होगी। इसमें सिंगल पीस सीट और सवारी के लिए एक बड़ा ग्रेम हैंडल भी है। स्कूटर में मिल सकती है 120 किलोमीटर की रेंज। आटो एक्सपो में पेश किये गए इंपियर NXG कॉनसेप्ट में एक बार चार्ज करने पर 120 किलोमीटर की रेंज मिलने का दावा किया गया था। संभावना है कि प्रोडक्शन स्पेक को इसी रेंज वाली बैटरी के साथ उतारा जाएगा। हाला कि ये देखना बाकी है कि इसमें लिथियम आयन बैटरी या लिथियम फेरस फॉसफेट एलेफपी बैटरी में से किसका उप्योग किया जाएगा। इसे प्राइमर से उपर रखा जाएगा तो कीमत भी उसकी 1.46 लाक रुपे एक्स शोरूम से अधिक रहने की उम्मीद है। वीदियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और सब्सक्राइब जरूर करें।